Hello friends, welcome to Impact Academy Edu channel. और आज के इस Maths Class में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस क्लास में हम एक टॉपिक जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है जिसे fraction कहते हैं वो हम कवर करने जा रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको fraction में बहुत सारे प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं। तो fraction का हिंदी में अर्थ होता है अंश, यानी कि उसका हिस्सा। ओके, जैसे कि आपने एक एप्पल लिया, एप्पल के दो टुकड़े कर दिया, right, one by two, that is a fraction of that apple, right. तो आइए सीखते हैं कि सबसे पहले fraction में आपको ये जानना है कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर किसे कहा जाता है। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, बच्चे तो बच्चे यहाँ तक बड़े भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि न्यूमरेटर ऊपर वाले हिस्से को कहते हैं या नीचे वाले हिस्से को, और डिनोमिनेटर किसे कहते हैं उन्हें पता नहीं होता, कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आज का, आज हम आपके इस कंफ्यूजन को दूर करने वाले हैं। ओके, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, एक भी पार्ट मिस मत कीजिएगा, क्योंकि हम आपके बेसिक को यहाँ से क्लियर करने वाले हैं। अगर आपने इस वीडियो को ध्यान से देख लिया तो आपका fraction में जितने भी डाउट है सब क्लियर हो जाएंगे दोस्तों, और आप एक्सपर्ट बन सकते हो। तो ध्यान से देखिए। अब सबसे पहला सवाल कि न्यूमरेटर किसे कहते हैं और दूसरा सवाल कि डिनोमिनेटर किसे कहा जाता है fraction में। तो सबसे पहली बात है दोस्तों, जितने भी आपको ऊपर नंबर नज़र आ रहे हैं, राइट, fraction यानी कि आपको नंबर को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। जो ऊपर वाला हिस्सा है, जो ऊपर वाला ये नंबर आपको नज़र आ रहा है, इसे हम न्यूमरेटर कहते हैं। ओके, ऊपर वाले जितने भी आपको नंबर नज़र आ रहे हैं इसे हम न्यूमरेटर कहते हैं। वहीं दूसरी ओर नीचे वाले जितने भी नंबर है हम उसे डिनोमिनेटर कहते हैं। क्या कहते हैं? डिनोमिनेटर कहते हैं नीचे वाले नंबर को, और ऊपर वाले नंबर को हम कहते हैं न्यूमरेटर। तो I hope कि आपके ये डाउट मैंने क्लियर कर दिया कि न्यूमरेटर किसे कहते हैं और डिनोमिनेटर किसे कहते हैं। So now let's talk about the types of fractions. Okay, so mainly there are four types of fractions and they are unit fraction, proper fraction, improper fraction and then mixed fraction. अब क्या होता है ये unit fraction, proper fraction, improper fraction और mixed fraction? तो हम एक एक करके आपके सभी डाउट को क्लियर कर देंगे दोस्तों। बस आप ध्यान से इसी तरह सुनते रहे जिस तरह आपने अभी तक मुझे सुना है। तो सबसे पहला है unit fractions. जी हाँ दोस्तों, unit fraction, fractions which have one as their numerator, यानी कि वो fraction जिसमें न्यूमरेटर वन होगा आपका, तो उस fraction को हम कहेंगे unit fraction. आया समझ में? Fractions which have one as their numerator. आपको मैंने बताया कि न्यूमरेटर किसे कहते हैं। तो fraction में न्यूमरेटर में अगर वन है तो हम उसे unit fraction कहेंगे। I hope कि unit fraction का आपको प्रॉपर डेफिनेशन क्लियर हो चुका है। अभी कोई भी आपके सामने कोई भी नंबर आएगा तो आप बड़े आसानी से कर सकते हो। फॉर एग्जांपल वन बाई थर्टीन, तो ये unit fraction है क्योंकि न्यूमरेटर में वन ही है आपका। Now let's talk about the next one, that is proper fraction. Fractions in which the numerator is smaller than the denominator.
are called proper fraction. मतलब क्या है कि वो fraction जिसमें आपका न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा होता है दोस्तों। समझ में नहीं आया? Okay, I will repeat it. Fractions in which the numerator is smaller than the denominator. वो fraction जिसमें आपका ऊपर वाला नंबर नीचे वाले नंबर से छोटा होता है। फॉर एग्जांपल टू बाई थ्री, तो इसमें आपने देखा कि टू आपका न्यूमरेटर है जो छोटा है डिनोमिनेटर से, डिनोमिनेटर कितना है थ्री। तो यहाँ पे बहुत सारे एग्जाम्पल लिखे हमने टू बाई थ्री जिसमें आपका न्यूमरेटर क्या है डिनोमिनेटर से छोटा है, राइट। आपका ये न्यूमरेटर है जो कि, और ये डिनोमिनेटर है, न्यूमरेटर आपका क्या है छोटा है, स्मॉल है, राइट। तो यहाँ पे आप जितने भी नंबर देखते हो, देख पा रहे हो, सभी में क्या है न्यूमरेटर आपका छोटा है और डिनोमिनेटर क्या है ग्रेटर है। तो proper fraction उस नंबर को कहा जाता है, उस fraction को कहा जाता है जिसमें आपका न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा है। Fractions in which the numerator is smaller than the denominator is called proper fraction. बस इसके जस्ट ऑपोजिट है improper fraction. Fractions in which the numerator is greater than the denominator, यानी कि वो fraction जिसमें न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से बड़ा होता है, just opposite of proper fraction. बस कुछ नहीं करना है, दिमाग लगाना है आपको, मैथ्स में ट्रिक्स अप्लाई करना है, दिमाग लगाने हैं। जस्ट proper fraction का ऑपोजिट है improper fraction, यानी कि ऐसा fraction जिसमें आपका न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से बड़ा होगा, राइट। और आप यहाँ देख सकते हैं न्यूमरेटर छोटा है डिनोमिनेटर से, इसीलिए इसे proper fraction कहा गया है। और वहीं दूसरी ओर improper fraction में क्या है, आपका numerator is greater than denominator. आप इसको ऐसे भी सीख सकते हो, numerator is greater than denominator. वहीं दूसरी ओर proper fraction में क्या था, numerator is smaller than denominator, just opposite दोस्तों। आई होप कि आपके ये डाउट भी क्लियर हो गया है। Now last but not the least, mix fraction. Mix यानी कि मिला हुआ है, कुछ ना कुछ मिक्स है उसमें। अब क्या है, A mixed fraction is a combination of whole number and a proper fraction. समझ में नहीं आया? ओके, यानी कि mixed fraction उसे कहा जाता है जिसमें एक होल नंबर रहता है और एक प्रॉपर नंबर रहता है, proper fraction रहता है। तो mixed fraction क्या है आपका, एक कॉम्बिनेशन है, एक जोड़ है जिसमें एक होल नंबर होता है। अब होल नंबर क्या है आपको तो ये पता ही होगा। होल नंबर यानी कि जो पूरा एक नंबर हो, जो fraction नहीं हो, ओके, उसे होल नंबर कहा जाता है। तो mixed fraction वो fraction है जिसमें एक कॉम्बिनेशन है। किसका कॉम्बिनेशन है? आपको दो चीज़ें इसमें याद रखनी है। सबसे पहली चीज़ होल नंबर होता है, इसमें एक होल नंबर होता है और उसके बाद एक proper fraction होता है। और proper fraction मैंने आपको बताया क्या होता है। proper fraction वो fraction है जिसमें numerator is smaller than denominator. तो आई होप कि ये क्लियर हो चुका है। जैसे आप यहाँ देख सकते हो वन टू बाई थ्री, तो वन आपका होल नंबर है और टू बाई थ्री ये एक proper fraction है जिसमें numerator is smaller than denominator.
तो आई होप कि दोस्तों मैंने आपको बहुत ही अच्छी तरीके से टाइप्स ऑफ फ्रैक्शंस बताने, बताया होगा। तो अगर कोई भी डाउट हो fraction से रिलेटेड, type of fraction से रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स पे मैसेज कर सकते हैं और मैं कोशिश करूंगा कि आपके हर डाउट को क्लियर कर सकूं। तो चलिए समाप्त करते हैं इस टॉपिक को, type of fraction को। So there are four types of fractions. Unit fraction, जिसका न्यूमरेटर हमेशा वन रहेगा उसे unit fraction कहते हैं। And then proper fraction, in which the fraction in which the numerator is smaller than the denominator, यानी कि आपका न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा होता है उसे proper fraction कहते हैं। वहीं तीसरा improper fraction, just opposite of proper fraction, जहां numerator is greater than denominator is called improper fraction. Last, mixed fraction. Mixed fraction is a combination of whole number and a proper fraction. तो ये था आज के इस क्लास में, और आई होप कि आपने बहुत एंजॉय किया और बहुत कुछ सीखा होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि आपकी तरह और भी बच्चे हो या बूढ़े हो बड़े हो उनको पता चले कि type of fraction कितने तरह के होते हैं, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर किसे कहते हैं और किस तरह आप इसे अलग-अलग आराम से समझ सकते हैं टेक्निक यूज़ करके, जिस तरह मैंने आपको बताया है। तो इसे जितना हो सके शेयर कीजिए। और हाँ, और एक इम्पोर्टेंट बात, आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि इस तरह की और भी एजुकेशनल वीडियोस और भी वीडियोस आपको सबसे पहले मिले। तो हमारे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। देखते रहिए IMPACT ACADEMY EDU channel. Till then bye bye, take care, see you in the next video. Thank you.